साथियों, आज हम बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जिसको बीएसई के नाम से भी जानते हैं, उसके शेयर की एनालिसिस करेंगे। पहले डाटा को पढ़ेंगे, देखेंगे और उसके बाद उसकी विवेचना करेंगे। इस विषय को आज का बिंदु बनाने का जो तात्पर्य अर्थात अर्थ था, वो इस कारण से था कि आप लोगों में से अनेक लोगों की ये इच्छा थी कि चूंकि ये पिछले एक साल में लगभग सवा तीन गुना हो गया है और लगातार इसमें बढ़ोतरी हो रही है, इसलिए इस विषय में चर्चा की जाए और इसकी एनालिसिस की जाए। साथियों, आप जो ये ग्राफ देख रहे हैं, ये गूगल फाइनेंस का ग्राफ है। जो कुछ मैं आपको बतलाऊंगा या कहूँगा, ये सब कुछ आप जानते हैं, देखते हैं, समझते हैं, लेकिन मेरी तरफ से एक ये औपचारिकता है। साथियों, इस ग्राफ को अगर आप ध्यान से देखें तो साथियों, अगर आप बात करें फरवरी 2017 की, तो फरवरी 2017 को इसके जो रेट थे वो एक हज़ार उनहत्तर वन जीरो सिक्स नाइन थे। और साथियों, इस चार साल और दस महीने की यात्रा में इसने जो सफ़र तय किया है, तो आज उस रेट से तुलना करें कि उस समय अगर किसी ने निवेश किया था तो चार साल दस महीनों में उसका जो निवेश है उसमें उसके मूलधन में तिरासी दशमलव दो चार प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। साथियों, वैसे तो दूसरी कंपनियों से जो ग्रोथ की कंपनी है उनसे तुलना करें तो ये बहुत ही कम है। अगर साथियों एक साल की बात करें पिछली, तो पिछले एक साल में इसने दो सौ इक्कीस दशमलव फाइव नाइन प्रतिशत का रिटर्न दिया है, अर्थात जिसने एक साल पहले निवेश किया था उसकी रकम सवा तीन गुना हो गई है। और इसी ग्रोथ के कारण जिन्होंने फरवरी सत्रह में निवेश किया था उनका जो रिटर्न है वो तिरासी दशमलव दो चार प्रतिशत मिलता है। अगर ये ग्रोथ ना होती तो काफ़ी लॉस में होते। साथियों, अगर फरवरी सत्रह से हम दिसंबर उन्नीस की बात करें, जो दिसंबर उन्नीस में निकल गए, क्योंकि जब इसमें ग्रोथ नहीं देखी, इसकी बढ़ोतरी नहीं देखी और लंबे समय तक इसके दरों में गिरावट देखी तो इस कंपनी से निकल गए। क्योंकि साथियों, कोई भी छोटा निवेशक एक लंबे समय तक किसी कंपनी के गिरते हुए रेट को लगातार देखता रहता है तो शायद उसमें इतनी क्षमता नहीं होती कि अपने पोर्टफोलियो में उसको बनाए रखे। साथियों, फरवरी 17 में जो दस सौ उनहत्तर रुपये का जो इसकी कीमत थी, वो दिसंबर 19 आते आते धीरे धीरे गिरते गिरते चार सौ पिचासी रुपये का रह गया। अर्थात उन निवेशकों को पाँच सौ चौरासी रुपये का लॉस था। आप कह सकते हैं कि उन्हें 54 परसेंट का लॉस था, वो भी दो साल दस महीनों में। लेकिन साथियों, अगर हम इधर अचानक इसमें आई बढ़ोतरी की बात करें तो मार्च 2020 में ये तीन सौ रुपये के आसपास शेयर हुआ करता था। ये कोविड के कुछ पहले की बात है। और साथियों, अगर ये दिसंबर 21 की बात करें तो आज ये उन्नीस सौ उनसठ रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और साथियों, इस प्रकार से एक वर्ष नौ महीने में ये जो शेयर की कीमत जो थी, ये तीन सौ रुपये से बढ़कर इसमें सोलह सौ उनसठ रुपये की बढ़ोतरी हुई, वन फाइव सिक्स नाइन, अर्थात पाँच सौ तिरपन परसेंट की बढ़ोतरी हुई। आप कह सकते हैं कि ये धनराशि लगभग साढ़े छः गुना हो गई केवल एक वर्ष और नौ माह में। यही कारण है कि जो दिसंबर सत्रह से आज तक बने हुए हैं उन्हें कुछ प्रॉफिट दिखता है, अन्यथा वो लॉस में ही थे। साथियों, अगर इसके बावन हफ्ते की बात की जाए तो बावन हफ्ते में इसका जो हाई है वो दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये का है और इसका जो लो है वो पाँच सौ पैंतीस रुपये का है और प्रेजेंट में one five nine one one nine five nine पे ये ट्रेड कर रहा है। अगर इसके लो से गणना करें तो अपने लो 535 से ऊपर 1959 अर्थात लगभग एक हज़ार चार सौ चौबीस रुपये बढ़कर इसका जो बढ़ोतरी है वो दो सौ छाछठ परसेंट है। लेकिन अगर इसके हाई की बात करें 2373 की, तो ये 2373 से 414 पॉइंट गिरकर 1959 पे ट्रेड कर रहा है, अर्थात अपने हाई से 17.4 प्रतिशत नीचे है। और अगर स्क्रीनर की साइट की बात करें तो आप इसमें देखते होंगे कि ये इसकी जो मार्केट कैपिटल है वो आठ हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ है और ये बहुत ही छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। यही कारण है कि ये रिस्की है और इसके रेट जो है काफ़ी वोलेटाइल रहते हैं। और साथियों, इतनी छोटी कंपनी को ये जो बड़े निवेशक हैं बड़े आसानी से इसके जो प्राइस है, मार्केट के प्राइस हैं, उसको मैनिपुलेट करने में सक्षम है। साथियों, इसके अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न पर जाएं, आप अवश्य देखते होंगे, और अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न पर जाएं तो आप वहां पर देखेंगे, चूंकि ये स्क्रीनर की साइट पे नहीं है, इसे दूसरी साइट से आप देख सकते हैं। इसमें सितंबर 2020 में एफआईआई की जो होल्डिंग थी वो बारह दशमलव चार सात थी और डीआईआई की छः दशमलव आठ सात थी। दोनों को मिलाकर हम कह सकते हैं कि उन्नीस दशमलव तीन चार प्रतिशत F I R, F I I और डीआईआई की होल्डिंग थी। और साथियों, धीरे धीरे सितंबर 2021 आते ये होल्डिंग एफआईआई डीआईआई ने धीरे धीरे इसको कम की और सितंबर 21 में एफआईआई की सात दशमलव पाँच नौ और डीआईआई की चार दशमलव ग्यारह अर्थात ग्यारह दशमलव सत्तर परसेंट हो गई। साथियों, सितंबर 20 में जो इनकी होल्डिंग उन्नीस पॉइंट चौंतीस प्रतिशत हुआ करती थी वो 39.5 परसेंट गिर गई और गिर करके ये ग्यारह दशमलव सत्तर प्रतिशत पर आ गई। साथियों, जो दूसरे बड़े निवेशक हैं अगर उनकी बात की जाए तो साथियों सितंबर 20 में 29.48 परसेंट और अगर हम बात करें सितंबर 2021 की तो सत्ताईस दशमलव बारह प्रतिशत के आसपास थी। इसमें भी दो दशमलव तीन छः प्रतिशत की जो कमी आई और प्रतिशत में बात करें तो ये करीब आठ परसेंट गिर गई।
अर्थात F I I D I I की 7.64 प्रतिशत, 7.64 गिरी और जो अदर्स थे उनकी दो दशमलव छत्तीस गिरी। और प्रतिशत में बात करें तो F I I D I I ने 39.5 परसेंट रिड्यूस किया, तो वहीं जो दूसरे बड़े निवेशक थे उन्होंने 8 प्रतिशत निवेश किया। और साथियों, अगर आप रिटेल इन्वेस्टर को देखें तो ये सारा माल रिटेल इन्वेस्टर को पकड़ा दिया गया। साथियों, इसमें आप इनकी आरओसीई और आरओई को देखें, आप ये देखेंगे कि इनकी जो आरओसीई है वो आठ दशमलव पाँच आठ प्रतिशत है और जो इनकी आरओई है वो पाँच दशमलव आठ नौ प्रतिशत है। इसको साथियों कोई आप बहुत अच्छा आप नहीं कह सकते। अगर साथियों इनके पी रेशियो की बात की जाए, प्राइस टू अर्निंग रेशियो, तो साथियों ये प्राइस टू अर्निंग रेशियो इनका पाँच साल का पंद्रह दशमलव तीन है, तीन साल का सोलह है और अगर आप एक साल की बात करें तो 29.2 के आसपास है। लेकिन साथियों वर्तमान में देखें तो काफ़ी हायर पी रेशियो इस पे ये सैंतालीस दशमलव नौ के आसपास काम कर रहा है। अर्थात आप कह सकते हैं कि इस समय इसका जो प्राइस टू अर्निंग है वो काफ़ी बढ़ा हुआ है। आप इसे इस समय वेरी वेरी कॉस्टली कह सकते हैं। साथियों, इनके सेल्स पर भी आप एक नज़र डालें अगर और आप एनुअल सेल्स इनकी देखें तो साथियों स्क्रीनर की साइट पे मार्च 2010 से डेटा अवेलेबल है। मार्च 2010 में चार सौ चौंसठ करोड़ की इनकी सेल्स थी, जो मार्च 2018 तक बढ़ते हुए 676 करोड़ हो गई। अर्थात इन आठ सालों में मात्र 212 करोड़ की बढ़ोतरी हुई, अर्थात इकतीस दशमलव तीन छह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, जिसको आप काफ़ी पुअर कहेंगे।
साथियों, अगर मार्च 18 से मार्च 21 की बात की जाए तो मार्च 18 में जो 676 करोड़ की इनकी सेल्स थी, वो मार्च 21 में 630 करोड़ की रह गई, अर्थात उसमें 46 करोड़ का रिडक्शन हो गया। और आप ये कह सकते हैं कि इन तीन सालों में इसकी जो सेल्स है वो छह दशमलव आठ जीरो प्रतिशत से गिरी है। लेकिन साथियों, इन 11 सालों का मार्च 10 से मार्च 21 वहां की तुलना करें तो इन 11 सालों में इसकी जो सेल्स है वो मात्र एक दशमलव तीन पाँच गुना ही हो पाया है। साथियों, इसके नेट प्रॉफिट पे भी आप गौर करें, जो डेटा जो है मार्च 10 से है, मार्च 10 में इनकी जो नेट प्रॉफिट था वो 232 करोड़ था और मार्च 18 आते आते ये नेट प्रॉफिट छह सौ नवासी करोड़ हो गया। साथियों, इस प्रकार से आठ सालों में इसमें चार सौ सत्तावन करोड़ इनका प्रॉफिट बढ़ा, जो परसेंटेज में एक सौ छियानवे दशमलव नौ प्रतिशत कह सकते हैं, अर्थात कह सकते हैं कि इन आठ सालों में इनका प्रॉफिट तीन गुना ही हो पाया। लेकिन साथियों, मार्च 18 से मार्च 21 के बीच की बात करें तो मार्च 18 में जहां इनकी 689 करोड़ थी, वो मार्च 21 तक आते आते प्रॉफिट घटकर 145 करोड़ हो गया, अर्थात इन तीन सालों में 544 करोड़ घट गया, अर्थात 79 परसेंट की इसमें रिडक्शन हुआ। लेकिन साथियों, अगर आप पूरे 11 सालों का हिसाब किताब एक साथ लेते हैं तो मार्च 10 में जो तो 232 करोड़ की प्रॉफिट था वो मार्च 21 2021 की मार्च आते आते 145 करोड़ का ही रह गया। साथियों, ये सेल्स और प्रॉफिट की पिछले 11 सालों की यात्रा है कि इन 11 सालों में सेल्स एक दशमलव पैंतीस गुना और प्रॉफिट जो है 11 सालों में घट गया। साथियों, आप स्क्रीनर पे ये कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ आप देखते होंगे और प्रॉफिट ग्रोथ भी देखते होंगे।
साथियों, ये कोई छिपी हुई बात नहीं है, इसे आप आसानी से देख सकते हैं। इसका साथियों जो सेल्स ग्रोथ है वो 10 सालों की औसत 2% है, 5 सालों की जीरो दिखाई गई है, 3 सालों में माइनस टू दिखाया गया है और जो ट्रेलिंग 12 मंथ का है वो 20% दिखाया गया है। और अगर प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 10 सालों में माइनस चार प्रतिशत दिखाया गया है, 5 सालों में माइनस दो प्रतिशत और 3 सालों में माइनस फोर्टी वन परसेंट, लेकिन ट्रेलिंग 12 मंथ में 48% का दिखाया गया है। साथियों, इसके जो कारोबार है उसके कमजोरी के विषय में आप ये अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं। और साथियों, इसके जो रेट आजकल अचानक बढ़ रहे हैं उसकी मजबूती का अंदाज आप लगा सकते हैं। साथियों, ये जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, ये Bombay Stock Exchange is one of the India's leading exchange group. My friend, over the last past 145 years, BSE has provided a capital raising platform and provided a platform for trading in equity, debt instruments, derivatives and mutual funds. It has also a platform for trading in equities of small and medium enterprises, SMEs. साथियों, इसके जो ग्रोथ की जो गति है वो एक निश्चित गति है जो इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ बढ़ती और घटती है। स्टॉक एक्सचेंज पर जितने नए क्लाइंट जुड़ेंगे इसकी ग्रोथ उस पर भी निर्भर होगी। साथियों, आपने न्यूज में देखा होगा कि बीएसई लिमिटेड ने ऐलान किया है कि उसके बोर्ड की बैठक 8 फरवरी को, यानी 2022 की 8 फरवरी को बोनस इशू और वित्तीय नतीजों पर विचार करने के लिए होगी। और साथियों, उसके बाद इसके शेयर में 28 दिसंबर को और उछाल आया और एनएसई पर बीएसई लिमिटेड के जो शेयर थे उसके कारोबार में 7% का उछाल आया और ये 1961 के स्तर पर भी पहुंच गया था। साथियों, आप ध्यानपूर्वक देखें और समझने की कोशिश करें।
कि ये अचानक जो ये उछाल आया है, ये केवल इसलिए उछाल आया है कि जो ट्रेलिंग 12 मंथ में जो 20 परसेंट की सेल्स की बढ़ोतरी दिखाई गई है, इसके प्रॉफिट पे 48 परसेंट की बढ़ोतरी दिखाई गई है, उसके कारण ये अचानक उछाल आया है। लेकिन साथियों, अगर 11 वर्षों की इसकी यात्रा को देखें तो ये कब तक सस्टेन करेगा, ये वक्त बताएगा। लेकिन साथियों, बाजार के जो बड़े निवेशक हैं वो इस मौके में यूफोरिया क्रिएट करके जो अपना माल है वो धीरे-धीरे छोटे निवेशकों को लगातार थमा रहे हैं, ये दिखता है। क्योंकि साथियों, ये बड़े निवेशकों का एक बड़ी मात्रा में निरंतर धीरे-धीरे माल बेचना, अगर ये इतनी प्रॉफिटेबल कंपनी है तो ये जो धीरे-धीरे इस कंपनी से एफआईआई और डीआईआई का निकलना, ये यही साबित करता है कि दाल में काला जरूर है। और साथियों, इस आशंका को बल मिलती है कि ये आठ हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ की एक छोटी कंपनी है और शायद ऐसा है कि इसके जो प्राइस को मार्केट में मैनिपुलेट करके ऊपर ले जाने की पूरी कोशिश दिखती है और ऐसी संभावना भी दिखती है कि शायद वो वक्त आए जब ये पंप किया हुआ पंप एंड डंप की जो थ्योरी है, जो पढ़ाई जाती है, जो समझाई जाती है, वो आगे प्रैक्टिकल में होगी। और साथियों, आप कभी भी किसी भी कंपनी में निवेश करें, सब कुछ आपके सामने है। उसके पिछले पाँच साल दस साल की उसकी ग्रोथ की जो यात्रा है उसको जरूर देखें और आगे आने वाली यात्रा पर अनुमान लगाएं। और जब आपको उसका ग्रोथ दिखे और उसके रेट्स रीजनेबल दिखे तभी उसमें निवेश करें, क्योंकि साथियों इस तरह से आप फंस सकते हैं। क्योंकि जो बड़े निवेशक हैं उनके पास फंड्स मैनेजर होते हैं, वो एक-एक बात को एनालाइज करते हैं और जहां देखते हैं कि आगे आने वाले समय में शायद इसकी जो ग्रोथ है उससे कहीं ज़्यादा इसके रेट्स उन्हें मिल रहे हैं, तो वहां से वो धीरे-धीरे निकलने की हायर रेट पर कोशिश करते हैं।
आप ऐसे कंपनीज के शेयर्स से सावधान रहें, अपने लोभ और लालच का त्याग करें। काफ़ी अच्छी कंपनी मार्केट में अवेलेबल है, वहाँ निवेश करें जहाँ आपको आर ओ सी और आर ओ ई आपको 15-20 परसेंट या उससे ऊपर मिलता है। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।